हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर मनीष सर अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों, आज हम लोग नाभिक के बारे में पढ़ रहे हैं और आज हम लोग पढ़ते हैं नाभिकीय विध्वंस के बारे में। नाभिकीय विध्वंस देखें ध्यान से, एक यूरेनियम नाभिक के विखंडन से, एक यूरेनियम नाभिक के विखंडन से लगभग 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा विमुक्त होती है, रिलीज होती है। एक यूरेनियम नाभिक के विखंडन से लगभग दशमलव नौ गुणे दो सौ पैंतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट अर्थात 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा विमुक्त होती है। यदि लगभग 50 किलोग्राम बानवे यूरेनियम 235 का प्रत्येक नाभिक विखंडित हो जाए, कितना? 50 किलोग्राम बानवे यूरेनियम 235 का प्रत्येक नाभिक विखंडित हो जाए तो लगभग चार गुणे दस पे पावर पंद्रह जूल ऊर्जा उत्पन्न होगी। यह ऊर्जा बीस हजार टन, बीस हजार टन टीएनटी के बराबर होगा। 50 किलोग्राम बानवे यूरेनियम 235 और कहा बीस हजार टन टीएनटी के बराबर ऊर्जा जो है पैदा हो जाएगा। बीस हजार टन टीएनटी जलाने से जितनी ऊर्जा पैदा होगा उतनी ऊर्जा केवल 50 किलोग्राम यूरेनियम को जलाने से उत्पन्न हो जाएगा, जो एक महाविस्फोट के लिए पर्याप्त है। ठीक है, तो एक यूरेनियम नाभिक के विखंडन से लगभग 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा विमुक्त होती है और यदि लगभग 50 किलोग्राम बानवे यूरेनियम 235 का प्रत्येक नाभिक विखंडित हो जाए तो लगभग चार गुणे दस पे पावर पंद्रह जूल ऊर्जा उत्पन्न होगी और यह ऊर्जा बीस हजार टन टीएनटी के समतुल्य है, बराबर है, जो एक महाविस्फोट के लिए पर्याप्त है। बड़ी मात्रा में नाभिकीय ऊर्जा का अनियंत्रित निर्मुक्त परमाणु विस्फोट कहलाता है। बड़ी मात्रा में नाभिकीय ऊर्जा का अनियंत्रित निर्मुक्त परमाणु विस्फोट कहलाता है। 6 अगस्त 1945 को युद्ध में पहली बार एक परमाणु युक्ति का उपयोग किया गया था। अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा पर एक परमाणु बम गिराया। विस्फोट जो है बीस हजार टन टीएनटी के समतुल्य था। रेडियो एक्टिव उत्पादों ने एक क्षण में तीन लाख तिरालीस हजार निवासियों वाले शहर के दस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को नष्ट कर दिया।
इसमें छाछठ हजार मारे गए, छाछठ हजार लोग मर गए, उनहत्तर हजार लोग घायल हुए। शहर की सड़सठ परसेंट से अधिक इमारतें तहस नहस हो गई। संलयन अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक उच्च ताप विखंडन बम द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। अगर संलयन अभिक्रिया कराना है तो इसके लिए उच्च ताप आपको विखंडन बम द्वारा उत्पन्न कर सकते हैं। संलयन अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक उच्च ताप विखंडन बम द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। उन्नीस सौ चौवन में 10 मेगाटन टीएनटी की विस्फोट क्षमता के समतुल्य महाविस्फोट का परीक्षण किया गया। उन्नीस सौ चौवन में 10 मेगाटन टीएनटी की विस्फोट क्षमता के समतुल्य महाविस्फोट का परीक्षण किया गया। ये बम जिनमें हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटेरियम और ट्रिटियम का संलयन होता है, हाइड्रोजन बम कहलाते हैं। ये बम जिनमें हाइड्रोजन के समस्थानिकों ड्यूटीरियम ट्रिटियम का संलयन होता है, हाइड्रोजन बम कहलाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि इतने शक्तिशाली नाभिकीय हथियार स्थापित कर दिए गए हैं जो महज एक बटन दबाने पर कई बार पृथ्वी में जीवन का सफाया कर सकते हैं। कई बार पृथ्वी पर जीवन का सफाया कर सकते हैं। ऐसे नाभिकीय विध्वंस से न सिर्फ पृथ्वी की वर्तमान जीवन नष्ट हो जाएगा, बल्कि इसके रेडियो एक्टिव अपशिष्ट आने वाले समय के लिए भी पृथ्वी पर जीवन पनपने योग्य नहीं रहने देंगे। सैद्धांतिक गणनाओं के आधार पर जो परिदृश्य उभर कर आता है, उसकी प्रागुक्ति प्रेडिक्शन यह है कि एक लंबा नाभिकीय शीत युग प्रारंभ हो जाएगा, क्योंकि रेडियो एक्टिव अपशिष्ट बादल की तरह वायुमंडल में तैरेंगे और सूर्य से पृथ्वी की ओर आने वाली सभी विकिरण को अवशोषित कर लेंगे। ठीक है, तो एक लंबा नाभिकीय शीत युग प्रारंभ हो जाएगा अगर एक हाइड्रोजन बम फटता है तो। तो आपने देखा कि नाभिकीय विध्वंस जो है काफ़ी खतरनाक है। विश्व में शांति होने चाहिए। धन्यवाद।